हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज बनाते हैं बिल्कुल एक हेल्दी सी खीर, जिसमें ना कि शुगर, जैगरी और हनी कुछ भी मैं इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक पैन में एक से डेढ़ कप मैंने मखाने roast किया है, एक टीस्पून घी के साथ। आप चाहें तो ड्राई roast भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह roast कर लें। जब ये अच्छी तरह roast हो जाए तो हम इसे क्रश कर देंगे। अब इसी पैन में एक टीस्पून घी में कुछ Dryfruts हम डालेंगे। मैंने almonds और cashew nuts का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो अपनी पसंद का कुछ भी डाल सकते हैं। और साथ ही मैंने कुछ किशमिश का इस्तेमाल किया है। इसे अच्छी तरह roast कर लें। आप किस सिटी या टाउन से ये वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ। roast हो जाने के बाद आप इसे अलग प्लेट पे ट्रांसफ़र करें और फिर इसी पैन में एक सीक्रेट चीज़ इसमें डालेंगे। ये है गोभी, फूल गोभी। चौंक गए ना? जी हाँ, हम इसका इस्तेमाल खीर में करेंगे। इसे अच्छी तरह ग्रेट करें। इसका ग्रीन पार्ट हमें इस्तेमाल नहीं करना है और इसे एक से दो चम्मच घी में अच्छी तरह भून लें। जो सेकेंड सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है dates यानी खजूर। खजूर को हमें डीसीड करके अच्छे से आधे कप पानी में बॉईल करना है और फिर इसे हमें ब्लेंड करना है। ब्लेंड करने के बाद याद से इसे स्ट्रेन ज़रूर करें ताकि जो भी इसका छिलका है वो निकल जाए। एक हैवी बॉटम वेसल लें या जिसमें आप खीर बना रहे हैं उसमें एक लीटर दूध लें। मैंने full cream दूध का इस्तेमाल किया है। इसे अच्छी तरह उबालें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ। दूध अच्छी तरह उबल चुका है। अब हम इसमें जो गोभी हमने roast करके रखे थे उसे हम डालेंगे और अच्छी तरह मिलाएँगे। और साथ ही जो मखाने हमने क्रश करके रखे थे वो डालें। मखाने को हमें ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं रखना है, थोड़ा मोटा-मोटा ही रखना है। जो Dryfruts हमने roast किए थे अब हम इसे डालेंगे और कुछ Dryfruts मैंने अलग कर लिए हैं गार्निशिंग के लिए। इसे अच्छी तरह मिलाएं और धीमी आंच पर इसे पकाएं। जब गोभी हमारा सॉफ्ट हो जाएगा तो जो खजूर का जो प्योरे हमने तैयार किया था इसे मिलाएंगे।
पंद्रह से बीस खजूर का मैंने इस्तेमाल किया है इसमें। आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। इसमें किसी तरह का शुगर, jaggery, शहद कुछ भी इस्तेमाल नहीं हुआ है। ये देखिए, इसमें एक अच्छा सा उबाल आ गया है। हमें इसे थिक होने तक पकाना है। आप इसका टेक्सचर अपने हिसाब से रख सकते हैं। थोड़ा सा Elaichi power भी डालें। इसकी वीडियो शूट नहीं हो पाई है, इसलिए मैंने नहीं डाला। ये देखिए, कैरमल वाली kheer लग रही है ना ये। अब kheer अच्छे से पक चुका है। इसे एक बोल में निकालें और नट्स, Dryfruits के साथ सर्व करें। बहुत ही यमी सी kheer है और बहुत ही हेल्दी भी। एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। Thank you.